हमारे साथ जुड़े रहने के लिए News 29 इंडिया को सब्सक्राइब करें नमस्कान News 29 इंडिया में आप सभी का स्वागत है मैं सान्या जी आपके साथ शामगर की चंद्रवासा चौकी प्रभारी निर्वल सिंग भूरिया के खलाफ शेत्र में आक्रोश फैलता जा रहा है शेत्र के लोगों का कहना है कि फरजी प्रकरन दर्ज कर लगातार अवैद वसूली की जा रही है आज शेत्र की 6 गाडियों में 60-70 व्यक्ती विधायक हरदीप सिंग दंग के यहां पहुचे और चौकी प्रभारी निर्भै सिंग भूरिया के खिलाफ कारिवाई करने की मांगी इस दौरान ग्रामीडों ने S.P. को भी आवे दल दिया और कहा कि लगातार हो रही फरजी कारिवाईयों से आम लोगों में दहशत का माहुल है ग्रामीडों का आरूप है कि सट्टे के मामले में एक लाग से अधिक की वसूली की और प्रकरण मात्र 19,000 का बनाया किलगारी के दशरत सिंग पवार ने चितावनी दी है कि यदि कोई कारिवाई नहीं की गई तो कल निर्भे सिंग भूरिया का पुतला जलाया जाएगा ग्रामीडों का कहना है कि पुलिस कफ्तान पुलिस की चबी सुधारने में लगे हैं लेकिन निर्बेर सिंग भूरिया जैसे चौकी प्रभारी गलत प्रकरन बना कर पुलिस की चबी को धूमिल कर रहे हैं। विरे रिपोर्ट निउस 29 इंडिया और लगातार लोग इनकी गतिवीदियों से परिचित हो चुके निए और अभी हाले में चार केस बने हैं एक अपनेरे साथ में जो है दैराम जी धंगर इनके पापा का कुछ केस था उसको फरीची तरीके से बनाया गया एक अवेच शराप का संग्यान में होगा आपके जो प सकता चला रहा है तो आप प्रतिशित देख लिजिए और उनको जब कुछ नहीं मिला तो उन्हों दर्वाजा लगा के हमारे जीव से पेसे निकलबाए और सट्टे का प्रेक्रांद बनाया हमें यहां से चोकी पे ले गए और चोकी पे लेगा हमें जब खबर लगी इनको ह दूसर रुपे की इन्होंने दिमांड रखी बिल्कुई पुनवत रही अवे तरीकत हमारे ओपर यह पर्चिकेश बनाये अज इस बात को लेका आप जो विद्यागी से मिलने भी गए तो क्या बात करें ने क्या आश्वस किया हम अभी आज जो गयते हैं इसमें शेत्र की ह हमारे साथ में जितने भी किया कायरे करता थे वह सब से पसाड़ मतलब छे गाड़ियां थी शे चाठेक आत्मी थे और हम विद्यागी पास गया पन दिया उनको बाई साथ जो भी हो रहा है यह जो पुलिस परशासन है जनता की रक्षा के लिए है कि जनता की बखशक है बि गुडबाजियों में लड़ा ही होती है तो नको समझाने के नाम पे यह पांच-पांच हजार रुपए अवे दो सुली कर रहा है और सट्टाओं को सट्टाओं को सट्टाओं लागतार खबरों के लिए बने रहे है न्यूस 29 इंडिया के साथ एक देश सारे प्रदेश